हेलो स्टूडेंट, स्वागत है एक बार फिर से आप सभी को आपके अपने YouTube channel unique maths study में। आज का ये वीडियो हमारा top 300 questions of chemistry का चौथा वीडियो है। इस वीडियो में हम प्रश्न संख्या 36 से लेके 50 तक को पढ़ेंगे। यदि इसके पहले वाले वीडियोज आप नहीं देखे हैं तो चैनल के playlist या डिस्क्रिप्शन में दिए गए लिंक की सहायता से देख सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करते हैं। तो प्रश्न संख्या 36 से स्टार्ट करेंगे। 36 आपका है क्वार्टज किससे बनता है? SSC 2004 में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो याद रखेंगे क्वार्टज आपका कैल्शियम सिलिकेट से बनता है। कैसे बनता है? कैल्शियम सिलिकेट से। सैंतीस नंबर क्वेश्चन है जो बहुत ही इंपॉर्टेंट है, ये क्वेश्चन याद रखेंगे। भोपाल गैस त्रासदी के लिए उत्तरदायी प्रमुख प्रदूषक गौन, गैस कौन सा था? SSC 2014 में पूछा था। मिथाइल आइसोसाइनेट। मिथाइल आइसोसाइनेट ही जो भोपाल गैस त्रासदी हुआ था उसका सबसे मेन कारण था, वही उसका क्या था? प्रदूषक गैस था। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 38 यानी कि 38। आप देख सकते हैं अड़तीसवां क्वेश्चन है, कह रहा है भूपपड़ी में सर्वाधिक पाया जाने वाला तत्व है। बीपीएससी में पूछा है, तो याद रखेंगे भूपपड़ी में सबसे अधिक गैस कौन पाया जाता है? तो ऑक्सीजन भूपपड़ी में सबसे अधिक पाया जाता है, ऑक्सीजन गैस। उनतालीसवां क्वेश्चन है, वाहनों से निकलने वाली प्रदूषित गैस, वाहनों से निकलने वाले प्रदूषित गैस सेम बीपीएससी में पूछा हुआ क्वेश्चन है। तो कार्बन मोनोक्साइड, वाहनों से जो निकलता है उस गैस का क्या नाम है? कार्बन मोनोक्साइड सबसे अधिक मात्रा में निकलता है, जो दूषित सबसे दूषित गैस होता है। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, फोर्टी यानी चालीसवां, कौन सी गैस पायरोगैलोल के क्षारीय विलयन में, पायरोगैलोल के क्षारीय विलयन में गुजरने पर बादामी घोल बनाता है? तो ऑक्सीजन गैस जो है पायरोगैलोल के क्षारीय विलयन में जब उसे आप रिएक्शन कराओगे तो वह क्या बनेगा? बादामी घोल बना के देगा। एनडीए में ये भी क्वेश्चन आपका पूछा हुआ है। क्वेश्चन नंबर 41 है, कह रहा है रसायन उद्योग में कौन मूल रसायन के नाम से जाना जाता है? क्या पूछ रहा है? मूल रसायन। तो एच टू एस ओ फोर जो है वो मूल रसायन के नाम से जाना जाता है, बीपीएससी में पूछा हुआ है। एच टू एस ओ फोर को हम क्या कहते हैं? मूल रसायन, जो रसायन उद्योग में सबसे ज़्यादा प्रयोग होता है, इसलिए ये मूल रसायन है। तनुगंधकाम्ल की जस्ते के साथ, क्वेश्चन नंबर बयालीसवां, तनुगंधकाम्ल की जस्ते के साथ प्रतिक्रिया के परिणाम स्वरूप उत्पन्न होती है। एनडीए 2004 में पूछा है। तो जब हम तनुगंधकाम्ल की जस्ते के साथ प्रक्रिया कराते हैं तो हमें क्या मिलता है? हाइड्रोजन मिलता है। तनुगंधकाम्ल के साथ जस्ते की प्रक्रिया कराने पे क्या मिलता है? हाइड्रोजन।
अगला है 43, क्वेश्चन नंबर 43, हैलोजनों में सर्वाधिक अभिक्रियाशील है, UPSC में पूछा है, तो फ्लोरीन जो है हैलोजनों में सबसे अधिक क्रियाशील है। क्वेश्चन नंबर 44, वायुमंडलीय हवा का सर्वाधिक बहुल घटक है, आरआरसी में पूछा है, तो नाइट्रोजन गैस जो है, नाइट्रोजन गैस जो आपका है वो वायुमंडलीय में सबसे बाहुल्य मात्रा में पाई जाती है। क्वेश्चन अगला देखेंगे 45, क्वेश्चन नंबर 45 आपका है, वायु में कौन सी नोबल गैस, वायु में कौन सी नोबल गैस हो नहीं होती है? तो याद रखेंगे होती है नहीं होती में अंतर है, नहीं होती है तो रेडान जो है, रेडान जो गैस है वो वायु में नहीं होती है। ये बीपीएससी और एमपीएससी दोनों exams में पूछे क्वेश्चंस हैं। अगला है क्वेश्चन नंबर 46, ठोस कपूर से वाष्प बनने की क्रिया को कहते हैं। तो ठोस से सीधे वाष्प बन जा रहा है, इसे इस क्रिया को ऊर्ध्वपातन कहते हैं। क्या कहते हैं? ऊर्ध्वपातन। बीपीएससी में पूछा है। क्वेश्चन नंबर 47, ये जितने भी देख रहे हैं क्वेश्चन बहुत ही मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है या किसी न किसी एग्जामिनेशन से रिलेटेड है, तो वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें और अपने दोस्तों तक शेयर करें ताकि अच्छे से वो लोग भी इन सारे क्वेश्चंस को तैयार कर सकें। तो सैंतालीसवां है, कार के इंजन में नॉकिंग से बचने के लिए प्रयोग में लाया जाता है, तो लेड टेट्राथाइल जो है वो नॉकिंग से बचने के लिए इंजनों में प्रयोग किया जाता है, लेड टेट्राइथाइल। नेक्स्ट क्वेश्चन है 48, शर्करा और सल्फ्यूरिक अम्ल की अभिक्रिया से कौन सा शुद्ध पदार्थ, मतलब कौन सा शुद्ध रूप से पदार्थ मिलता है? एनडीए में पूछा था, ये कार्बन होता है। शर्करा और सल्फ्यूरिक अम्ल की जब अपक्रिया कराई जाती है तो शुद्ध रूप से जो पदार्थ मिलता है वो क्या मिलता है? कार्बन मिलता है। क्वेश्चन नंबर 49 है, कह रहा है कि व्यापारिक वैसलीन किससे निकाला जाता है? तो इसका आपका करेक्ट आंसर है पेट्रोलियम से। क्या निकाला जाता है आपका? व्यापारिक वैसलीन निकाला जाता है। किससे? पेट्रोलियम से, ठीक है। और फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है लास्ट इस वीडियो का, पैराफिन किसका उपोत्पाद है? तो पेट्रोलियम परिशोधन का ही एक पैराफिन क्या है? उत्पाद है। पेट्रोलियम परिशोधन का ये क्या है? पैराफिन उत्पाद है, ठीक है। तो आज का ये वीडियो आपको कैसा लगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। आप इस जितने भी क्वेश्चन इसका पीडीएफ Teligram channel से डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए थैंक यू.